हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। अगर आपने पहली बार विजिट किया जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट कर लेना। उसी के साथ साथ FREE Stock Market Classes करके एक और दूसरा चैनल है, अगर आप चाहो तो इस चैनल को भी फॉलो कर सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो। यहाँ पर भी बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट करके रख लेना। इस चैनल का लिंक आपको ऊपर आई बटन पे या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उसी के साथ साथ कल के दिन की बात करें तो कल सुबह इसी चैनल के ऊपर एक इंपॉर्टेंट वीडियो अपलोड होने वाला है, उसको मिस मत करना, रिमाइंडर जरूर सेट करके रख लेना। एंड आज के दिन की बात करें तो आज के दिन का पहला वीडियो ये भी ज़बरदस्त इंपॉर्टेंट वीडियो है, इसका लिंक भी मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको दे दिया है, तो आप चाहो तो इसको भी स्टडी कर सकते हो। तो चले दोस्तों फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड दोस्तों यहाँ पे हम लोग बात करने वाले हैं आज के दिन का सबसे ज़्यादा popular stock YES BANK. Yes, तो इतना पॉपुलर ये क्यों हुआ है? क्योंकि आज के दिन अगर आप देखोगे तो YES BANK ने दो साल पहले जो अपना लेवल यहाँ पे बताया था, आ, मतलब ट्वेंटी रुपीज़ के आसपास, वो आज इसने यहाँ पे अचीव किया था। नो डाउट ट्वेंटी पॉइंट फाइव जीरो तक ये स्टॉक गया था, उसके बाद हम लोग को हल्की सी प्रॉफिट बुकिंग होते हुए देखने को मिली एंड स्टॉक यहाँ पे नीचे आया। तो आप चेक कर सकते हो आज के दिन जो YES BANK में जो तेज़ी है लगभग लगभग बारह परसेंट के आसपास YES BANK हम लोग को ज़बरदस्त भागते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुका है। एंड YES BANK तो आप सभी लोगों को पता है रिटेल इन्वेस्टर का one of the favourite stock है, क्योंकि देखा गया तो कोई भी स्टॉक अगर टॉप लेवल से जब भी नीचे आ जाता है तो रिटेल इन्वेस्टर के रडार के ऊपर वो इजीली आ जाता है, because एक ज़माने में चार सौ पे चलता था, अभी देखा गया तो दस पंद्रह बीस रुपये पे मिल रहा है, तो माइट भी वापस चार सौ पे जाएगा। तो इसके चलते बहुत सारे लोगों का ये फेवरेट स्टॉक यहाँ पे बन जाता है। अभी वो जाएगा नहीं जाएगा, क्या इन्वेस्ट करना चाहिए नहीं करना चाहिए, इस वीडियो में मैं ज़रूर आपको आखिर में बता दूंगा। बट उसके पहले कि भागा क्यों, इस, इसके पीछे का रीज़न क्या है, मेन रीज़न क्या है, तो वो अभी मैं आपके सामने यहाँ पे रखने वाला हूँ। अभी इतनी तगड़ी तेज़ी है, मतलब कोई ना कोई सॉलिड रीज़न रहेगा। तो चलिए उसी रीज़न के ऊपर आ जाते हैं। तो बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के ऊपर अगर आप जाओगे एंड अनाउंसमेंट सेक्शन ओपन करोगे YES BANK के इसमें, तो नौ तारीख आज के दिन ही आप देख सकते हैं YES BANK ने एक पीडीएफ यहाँ पे अपलोड किया है। आप चाहो तो इसको डाउनलोड करके पढ़ सकते हो, वरना अगर देखा गया तो चलिए मैं ही आप लोगों को पढ़कर यहाँ पे वो सारी चीज़ें यहाँ पे बता देता हूँ। तो ठीक है दोस्तों, पीडीएफ ओपन हो चुका है, तो चेक कर सकते हैं। Private sector lender Yes Bank on ninth December said it has received two letters from Reserve Bank of India pertaining to its deal with the CA Best Investment and Verventa Holding Limited. So बहुत ही तगड़ा ये पैराग्राफ हम लोग को समझ में यहाँ पे आ रहा है। तो RBI के ओर से इनको यहाँ पे ज़बरदस्त दो लेटर्स भी मिलते हुए देखने को मिल चुके हैं कि दो और इन्वेस्टर यहाँ पे YES BANK के ओर से हम लोग को आते हुए देखने को मिल रहे हैं। नो डाउट अभी वो इससे रिलेटेड क्या कर रहे हैं, बातचीत करते हुए आप लोगों को देखने को यहाँ पे मिल सकते हैं। अभी बातचीत किस चीज़ के लिए, तो आप सभी लोगों को पता है YES BANK को सख्त से सख्त फंड रेजिंग की ज़रूरत है। तो आप देख सकते हैं the bank plan to engage with the investor to complete its fund raising का जो उन्होंने एस्टिमेशन लगाया था, क्योंकि जो भी डूबता हुआ जहाज होता है उसको बचाने के लिए क्या चाहिए? पैसा ही तो चाहिए। आप देख सकते हैं वोडाफोन आइडिया की हालत क्यों खराब है, लगातार खराब ही हो रही है क्योंकि उनको कोई इन्वेस्टर मिल ही नहीं रहा है। अभी YES BANK में भी देखा गया तो ये भी खत्म ही होने वाला था, बट बैंक है एंड बैंक को बचाने की जिम्मेदारी RBI की होती है एंड RBI ने यहाँ पे बचाया। इसके पीछे का रीज़न भी आपको पता है। बाकी जितने भी बैंक्स थे उन्होंने इसमें पैसा लगा दिया, लॉकिंग लगा दिए, तो इसके चलते आज आप देख सकते हैं YES BANK हम लोग को सर्वाइव करते हुए देखने को मिल रहा है। बट अल्टीमेटली सर्वाइव कब तक सपोर्ट के चलते करेगा, कभी ना कभी खुद के पैर के ऊपर खड़ा तो रहना आना चाहिए एंड इसी के लिए फंड रेजिंग की सख्त ज़रूरत यहाँ पे रहती है। एंड देखा गया तो ऐसे डूबते हुए जहाज में ज़्यादा फंड रेजिंग के लिए कोई आता है नहीं, कौन क्यों इतना बड़ा पैसा इन्वेस्ट करना चाहेगा। एंड जब भी कोई ऐसी खबर सामने आ जाती है तो आप देख सकते हैं नतीजा आप ही के सामने। स्टॉक में हम लोग को गजब की आज के दिन भी 11 से 12 परसेंट की तेजी देखने को मिली है। तो क्या यहाँ पे फंड रेजिंग हो गई? तो नहीं दोस्तों, यहाँ पे इसके चलते RBI के ओर से उनको ग्रीन सिग्नल मिल चुका है कि जाओ इनके साथ अभी बातचीत करो करके। नो डाउट अभी बातचीत होना यहाँ पे स्टार्ट हो जाएगा एंड उसके बाद अगर इन्वेस्टर मान भी गए फंड रेजिंग के लिए तो भी यहाँ पे YES BANK को अलग-अलग रेगुलेटरी कंप्लायंसेस, उसी के साथ साथ अप्रूवल्स लेने पड़ेंगे एंड उसके बाद उनको हरी झंडी यहाँ पे मिल जाएगी। तो यहाँ पे खुश होने की बात क्या है? खुश होने की बात यह है कि जैसे मैंने आपको बताया था कि जुलाई की बात करें तो जुलाई मंथ में आप देख सकते हो कि YES BANK को यहाँ पे इसके पहले इन्वेस्टर यहाँ पे मिले थे लगभग 9000 करोड़, वो यहाँ पे इन्वेस्ट करेंगे करके। नाम तो आप लोगों को पता ही होगा, कार्लाइल एंड उसी के साथ साथ एडवेंट इंटरनेशनल, इनके ओर से YES BANK में हम लोग को 9000 करोड़ के आसपास इन्वेस्ट होते हुए देखने को मिलेंगे। एंड माइट बी वो दोनों यहाँ पे क्या कर सकते हैं, 10-10 परसेंट की इक्विटी, पोटेंशियल एक्विजिशन की बात हो रही है, 10-10 परसेंट की इक्विटी वहाँ पे खरीद सकते हैं। तो उसके बाद YES BANK अभी भी तलाश कर रहा था, अरे कोई तो आओ पैसा लगाओ, कोई तो आओ पैसा लगाओ, बट अभी तक तो कोई प्रॉपर इन्वेस्टर सामने आते हुए देखने को नहीं मिल रहा था। बट आज के दिन हम लोग को एक खबर फिलहाल तो देखने को मिली एंड RBI के ओर से भी इनको अप्रूवल मिलते हुए देखने को मिला है। सो एक उम्मीद की किरण हम लोग को जगते हुए देखने को मिली है, यही एक न्यूज़ थी। एंड जैसे कि आपको पता ही है कि डूबते को तिनके का सहारा काफ़ी है, तो इसी न्यूज़ के चलते यहाँ पे हम लोग को YES BANK में आज के दिन ज़बरदस्त तेज़ी होते हुए देखने को मिली है। देन उसके बाद कुछ और एक दो पैरामीटर्स बोले ही जाते हैं, जैसे कि अभी YES BANK को कौन सी चीज़ की ज़रूरत है, एक है फंड रेजिंग की एंड दूसरा आप लोगों को पता ही है असेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी जो जेसी फ्लावर्स के साथ उनकी अभी बातचीत यहाँ पे चल रही है, उसको जल्द से जल्द कंप्लीट किया जाए। तो वो तो वर्किंग प्रोग्रेस यहाँ पे चल रहा है एंड उसी से रिलेटेड YES BANK ने ऑलरेडी बताया कि उनका असेट क्वालिटी का जो प्रोफाइल है अभी की अगर हम लोग क्वार्टर टू की भी अगर हम लोग बात करें तो धीमे धीमे करके इंप्रूव होते हुए देखने को मिल रहा है। मतलब इसके पहले 15 परसेंट का एनपीए हुआ करता था, जो कि अभी लगभग लगभग 12.9 मतलब 13 परसेंट के करीब देखने को मिल रहा है। तो लगातार हम लोग को ग्रॉस एनपीए नीचे जाते हुए देखने को मिल रहा है। And similar way net NPA की भी अगर हम लोग बात करें तो वो भी डीप नीचे जाते हुए देखने को मिल रहा है। पहले साढ़े पाँच परसेंट था, वो अभी 3.6 परसेंट तक नीचे जाते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। एंड प्रोविजन की भी बात करें, प्रोविजन कवरेज रेशो की भी अगर हम लोग बात करें तो उसमें भी हम लोग को सुधार देखने को मिल रहा है। ये सारे फैक्टर YES BANK ने अपने सामने फिलहाल तो यहाँ पे रखे हैं। सो, अगर देखा गया दोस्तों तो यहाँ पे जो YES BANK को दो इंपॉर्टेंट चीज़ें चाहिए रहती थी, एक तो जेसी फ्लावर का तो डी, मतलब डील तो ऑलमोस्ट यहाँ पे इनका हो चुका है, वही 48,000 करोड़, जिसके चलते उनको 12,000 करोड़ यहाँ पे देंगे। उसमें से देखा गया तो बारह सौ करोड़ बारह सौ से अठारह सौ करोड़ उनको इमीडिएटली देंगे। बाकी जैसे जैसे दस हज़ार आठ सौ करोड़ धीमे धीमे करके रिकवर होंगे एंड वो भी तीन तीन कमीशन काट कर उनको मिलेगा। तो ये ऑलरेडी मैंने आप लोगों को प्लान बता दिया है। एंड उसके नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें तो फंड रेजिंग के लिए कोई ना कोई यहाँ पे आना चाहिए। तो वो फिलहाल अभी हम लोग को आज के दिन नई दो पार्टीज़ फिलहाल तो सामने आते हुए देखने को मिली है। तो अभी वो कितना करेंगे नहीं करेंगे ये सारी चीज़ें अभी देखना पड़ेगा। बट एक न्यूज़ यहाँ पे YES BANK को अच्छी खासी मिल गई, जिसके चलते आज ज़बरदस्त तेज़ी YES BANK में हम लोग को देखने को यहाँ पे मिली है। सो, ठीक है दोस्तों, जो मेन न्यूज़ थी वो तो अभी आप लोगों को पता है यहाँ पे चल गई है। एंड इसके बाद अभी YES BANK इतना ज़बरदस्त भागा है तो कॉमन सवाल तो आना शुरू यहाँ पे हो ही जाते हैं। कौन सा कॉमन सवाल, सर क्या इन्वेस्ट करें क्या? ये तो नॉर्मल सवाल यहाँ पे रहता है, ये कोई भी स्टॉक ज़बरदस्त भागता है तो ये पूछा ही जाता है। तो दोस्तों मैंने इससे पहले भी डिटेल अलग अलग वीडियोस में मैंने आप लोगों को पॉइंट्स यहाँ पे बताए। देखिए ट्रेडिंग एक अलग बात होती है, राइट, एंड इन्वेस्टमेंट एक अलग बात होती है। मैं इस चैनल की अगर मैं बात करूँ तो मैं इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड ही वीडियोस यहाँ पे बनाता हूँ। एंड यहाँ पे मैंने आप लोगों को एक पॉइंट हज़ार बार यहाँ पे बोला है कि YES BANK में अगर आप देखोगे तो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फेज अभी उनका आने वाला है। मार्च, मतलब अभी देखा गया तो दिसंबर अभी खत्म ही हो जाएगा, उसके बाद Jan Feb March, that's it, मतलब तीन साढ़े तीन महीने के बाद ही यहाँ पे हम लोगों को पता चलेगा कि YES BANK कितना अच्छा परफॉर्मेंस कर सकता है कि नहीं। क्यों? क्योंकि YES BANK में फिलहाल क्या चल रहा है, लॉकिंग चल रहा है। जो बड़े बड़े हम लोगों ने बैंक्स में जो YES BANK में पैसा लगाया था उनका लॉकिंग जैसे खत्म होगा, अनलॉक हो जाएगा लॉक, तो उसके बाद किसी के ऊपर पाबंदी नहीं रहेगी कि उनको YES BANK में अब होल्ड ही करना है करके। सो चाहे तो वो यहाँ पे निकल भी सकता है एंड बड़ा बड़ा इन्वेस्टमेंट है उनका। तो इसीलिए मैंने आप लोगों को इसके पहले भी बताया है, ट्रेडिंग एक अलग बात होती है, इन्वेस्टमेंट के हिसाब से अगर मैं बात करूँ तो ये एक पॉइंट आपको पता होना चाहिए। चलो मान लेते हैं कि लॉकिंग भी यहाँ पे खत्म हो गया, तो क्या इसके बाद भी हम लोग जाके YES BANK में इन्वेस्ट करें? नहीं। मैंने आप लोगों को बताया कि इन्वेस्टमेंट दोस्तों जो किया जाता है ना वो बिजनेस को देखकर किया जाता है। आप शेयर प्राइस को देखकर इन्वेस्टमेंट के सवाल पूछते हो। मतलब आज स्टॉक ग्यारह परसेंट भागा, बारह परसेंट भागा, मान लीजिए और दो दिन भागता है, और दस परसेंट भागा, और दस परसेंट भागा, तो इसका अर्थ ये नहीं कि वो इन्वेस्टमेंट के लिए लायक हो गया। इन्वेस्टमेंट के लिए लायक कब होता है स्टॉक कि आपको उस बिजनेस में कोई सुधार देखने को मिल रहा है कि नहीं, ये पॉइंट आपने खुद से यहाँ पे पूछना चाहिए। एंड जैसे मैंने आप लोगों को बताया कि मेरा जो फोकस है YES BANK का, वो साफ-साफ यहाँ पे कंपनी का लॉकिंग खत्म होने के बाद कंपनी के जो रिजल्ट आएंगे, रिजल्ट किसके हिसाब से आते हैं, कंपनी के परफॉर्मेंस के हिसाब से, कंपनी के बिजनेस के हिसाब से। फिर रिजल्ट जो आएंगे वो मैं देखकर डिसीजन लूंगा कि मुझे YES BANK में एज अ इन्वेस्टमेंट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए लॉन्ग टर्म के हिसाब से। पर सर तब तक तो स्टॉक अगर महंगा हो गया तो मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता है। यही सोच के चलते बहुत सारे लोगों ने क्या किया था, YES BANK जब 400 से ज़बरदस्त क्रैश हुआ था तो लोगों ने खरीद लिया करके कि वापस ये भागना शुरू किया है, वापस 400 चला जाएगा। बिजनेस को देखा नहीं, सिचुएशन को देखा नहीं, एंड वो ट्रैप हो गए। एंड ये गलती दोस्तों आपको नहीं करनी है वापस। मैं अगेन एंड अगेन कह रहा हूँ कि बिजनेस देखकर, रिजल्ट देखकर, परफॉर्मेंस देखकर आप लोगों ने डिसीजन लेना चाहिए, राइट। महंगा सस्ता, कितना परसेंटेज ऊपर भागा, कितना गिरा। मान लीजिए कल वापस अगर, अभी कल मतलब मार्केट तो कल बंद है, बट मान लीजिए कि मंडे के दिन अगर प्रॉफिट बुकिंग हो गई पाँच छः परसेंट, फिर, फिर हमें लोगों को ऐसा लगेगा अरे हम तो ट्रैप हो गए।
तो इसलिए कहना चाहूँगा कि यहाँ पे आज के दिन भागा है, नो डाउट अच्छी खबर है। लॉन्ग टर्म के हिसाब से अगर हम लोग बात करें दोस्तों तो इन्वेस्टमेंट के लिए तभी लायक बन सकता है जब ये कंपनी अपने पैरों के ऊपर खड़ा रहना स्टार्ट करेगा। एंड मार्च के बाद कंपनी कितना अच्छा परफॉर्मेंस देती है, ये सारा रिकंस्ट्रक्शन खत्म होने के बाद तब हम लोगों को देखना है कि बैंक के एनपीपी कैसा परफॉर्मेंस करता है। एनपीपी मैंने आप लोगों को सिखाया है कि एनपीए, प्रोविजन एंड प्रॉफिट, ये तीन फैक्टर हम लोग देखेंगे जब बैंक बिना किसी सपोर्ट के परफॉर्मेंस करेगा एंड तब पता चलेगा कि वाकई में क्या ये अच्छा कर रहा है या नहीं कर रहा है। एंड उसमें भी मैंने आप लोगों को एक पॉइंट बताया था, कौन सा पॉइंट, कि एक बार भी अच्छा किया तो इसका अर्थ ये नहीं कि आपने जाके निवेश करना है, बार बार अच्छा करना चाहिए, कंसिस्टेंसी के साथ अच्छा करना चाहिए, तब वो इन्वेस्टमेंट के लिए ठीक रहेगा। मैं कितनी बार रिपीट कर रहा हूं, देखिए ट्रेडिंग अलग बात होती है, ट्रेडर लोग फायदा उठाते हैं स्टॉप लॉस के साथ एंड क्या कर लेते हैं, चले जाते हैं। इन्वेस्टमेंट के लिए अगर मैं बात करूं दोस्तों तो यहाँ पे स्टॉप लॉस नहीं होता है, जब तक कंपनी का बिजनेस खराब नहीं होता है हम लोग उसमें से निकलते नहीं है। तो ये फैक्टर आप लोगों को पता है यहाँ पे होना चाहिए। तो जितने भी बात मैंने आप लोगों को यहाँ पे बताई है इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड, ये आपके दिमाग में रहना चाहिए, वरना अगर देखा गया तो पाँच साल का डेटा आप देख सकते हो 93, 95, इनफैक्ट उससे भी ज़्यादा स्टॉक गिरा है। अगर मैं टॉप लेवल से कैलकुलेट करूँ तो आप चेक कर सकते हैं 95% डाउन है। एंड ये वाला जो फेज नजर आ रहा है आपको बीच में, आप चेक कर सकते हैं ये वाला, तो यहीं पे हो रहा था, 200 के नीचे यहाँ पे आया था एंड बाद में वापस 300 तक गया था, तो वापस लगा था कि यहाँ तक जाएगा, बट बिजनेस में कोई सुधार नहीं था, सिर्फ खबरों की चीज़ें चलती थी एंड बाद में ये क्रैश हो गया तो लोग ट्रैप हो गए। अगर आपको वो वाला पुराना वीडियो देखना है, यहाँ पे मैंने वीडियो बना के आपको वार्न किया था कि 200 223 पे चल रहा है, मत इन्वेस्ट करना, आप फंसोगे करके क्लियर कट इंडिकेशन दिया था। लिंक ऊपर आई बटन पे है, चाहो तो देख सकते हो। ये एंड डीएचएफएल, डीएचएफएल तो बर्बादी हो गया, जीरो ही हो गया। तो ये फैक्टर आपको पता होना चाहिए। तो इस वीडियो से आप लोगों को सीखने को क्या मिला, एक फैक्टर आपको न्यूज़ पता चली, नो डाउट न्यूज़ बहुत अच्छी है, मैं एंड मेरे बोलने से तो कुछ होता नहीं, मार्केट ने ही इसको welcome किया है, बट न्यूज़ के हिसाब से इन्वेस्टमेंट नहीं किया जाता। इन्वेस्टमेंट करने के लिए उस प्रकार की न्यूज़ मतलब अलग टाइप की न्यूज़ होती तो चल जाता। अभी ये फिलहाल सर्वाइव कर रहा है, ये फंड रेजिंग के लिए बस उनको एक क्या मिला, RBI के ओर से एक हरी झंडी मिल गई, दो पार्टीज इंटरेस्टेड है, वो हम लोग को देखने को मिला है। अभी इसके बाद बहुत सारी चीज़ें पेंडिंग है, तो जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ें थी वो सारी मैंने आप लोगों को बता दी है कि YES BANK में अगर आपको इन्वेस्टमेंट करना है तो इसके लिए जब तक वो लॉकिंग खत्म नहीं होता है, जब तक एआरसी से रिलेटेड चीज़ें खत्म नहीं होती है एंड उसके बाद कंपनी लगातार quarter one two three four consistency के साथ ग्रो नहीं करता है, तब तक ये सॉलिड इन्वेस्टमेंट वाला स्टॉक नहीं बनेगा। छोटा मोटा जंप आता रहेगा, बट एक सॉलिड इन्वेस्टमेंट मतलब कैसे आप उसमें बड़ा पैसा लगाने के लिए जो हिम्मत चाहिए, जो कॉन्फिडेंस चाहिए, गिरने के बाद एवरेज करने का जो कॉन्फिडेंस चाहिए, वो पाने के लिए ये सारी चीज़ें होना इंपॉर्टेंट है। एंड इसी चीज़ को अगर आपको और डिटेल में समझना है, देखा गया तो वीडियो में सारी चीज़ें कवर करना मुश्किल हो जाता है, बट डिटेल में अगर आपको समझना है तो दो हफ्ते पहले मैंने ये वीडियो बनाए थे। ये देखिए स्टॉक YES BANK से रिलेटेड, क्या इसके दिन बदले हैं, क्या ये एक हज़ार तक जाएगा। बहुत सारे लोगों को पसंद भी आया था, लगभग डेढ़ लाख के करीब लोगों ने वीडियो को देखा था, इसीलिए क्योंकि इस वीडियो में कुछ बात है एंड बहुत सारे लोगों की आंखें भी खुली थी। तो मैं लिंक ऊपर आई बटन पे यहाँ पे दे रहा हूँ इस वीडियो का, जरूर देख लेना। अगर आप YES BANK में पैसा लगाने का लॉन्ग टर्म के इन्वेस्टमेंट के हिसाब से पैसा लगाने का विचार कर रहे हो तो ये वीडियो देखने के बाद ही डिसीजन लेना एंड उसके बाद आपको जो सही लगता है वो आप डिसीजन ले सकते हो, क्योंकि पैसा आपका है तो डिसीजन भी आप ही का होना चाहिए।
सो आशा करता हूँ दोस्तों YES BANK से रिलेटेड न्यूज़ क्या थी वो भी, भी मैंने आप लोगों को यहाँ पे बता दिया। एंड उसी के साथ साथ आपने क्या चीज़ें फोकस में रखकर डिसीजन लेने चाहिए वो भी मैंने आप लोगों को कुछ यहाँ पे गाइड कर दिए हैं। तो आशा करता हूँ वीडियो हेल्पफुल लगा होगा तो जरूर लाइक एंड शेयर यहाँ पे कर देना। एंड डीमैट अकाउंट अगर आपने अभी तक ओपन नहीं किया तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में 25 वीडियो की लिस्ट आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। आपका नाम, कौन सा अकाउंट आपने लिंक के थ्रू ओपन किया प्रॉपरली कमेंट सेक्शन में मेंशन कर देना, तो हफ्ते भर के अंदर अंदर सारे लेक्चर्स आप लोगों को बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर दी जाएंगे। सो क्या YES BANK इतना बड़ा टारगेट तक यहाँ पे जा पाएगा, हंड्रेड, टू हंड्रेड, फाइव हंड्रेड? तो जरूर इस वीडियो को देख लेना, सारे सवाल के जवाब आपको मिल जाएंगे। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video, तब तक के लिए बाय बाय।